Hello Friends, आज मैं फिर से आप लोगों के साथ एकदम नया टेस्टी और कुरकुरा सा नाश्ता की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये नाश्ता बनाने में इतना इजी होता है कि आप इसे केवल पाँच सात मिनट में ही बना करके तैयार कर सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने आधा कटोरी चावल ले लिया है और आधा कटोरी चना का दाल ले लिया था, जिसको अच्छी तरह से धुलने के बाद दो तीन घंटा पहले ही फूलने के लिए डाल लिया था। चावल दाल बहुत ही अच्छी तरह से फूल चुकी है। अगर आपको सुबह के जल्दबाजी में इस नाश्ता को बनाना हो तो आप चावल दाल को रात में ही अच्छे से धुल करके फूलने के लिए डाल सकते हैं। तो यहाँ पर चावल दाल अच्छे से फूल चुका है, इसका सारा एक्स्ट्रा पानी निकाल लेंगे और इस चावल दाल को ट्रांसफ़र करेंगे एक मिक्सी के जार में। मिक्सी के जार में चावल दाल को डाल लेने के बाद इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे ताकि चावल दाल अच्छे से पिस जाए, चावल दाल पीसने में दिक्कत ना आए। मिक्सी के जार का ढक्कन बंद कर लेंगे और इसको एकदम बारीक पीस लेंगे। अब चावल दाल को पीस लेने के बाद इसे ट्रांसफ़र करेंगे एक मिक्सिंग बाउल में। तो बाउल में हमने मिश्रण को डाल लिया है। मिक्सी के जार में थोड़ा सा पानी लगा हुआ था, मिक्सी के जार में थोड़ा सा मिश्रण लगा हुआ था, तो एक दो चम्मच जितना पानी डाल लेंगे और उस पानी को भी इसी मिश्रण में डाल लेंगे। अब इस मिश्रण में हम कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर छोटा सा टुकड़ा गाजर लूँगी, जिसको कि कद्दूकस करके डाल लूँगी। एक छोटे साइज का प्याज लिया था जिसको बारीक कट कर लिया है, उसे भी इसमें डाल लेंगे। आधा शिमला मिर्च बारीक काट करके डाल लेंगे, दो हरी मिर्च काट करके डालेंगे। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद हो तो मिर्च की क्वांटिटी को आप थोड़ा सा बढ़ा भी सकते हैं। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और इसमें अच्छा सा एकदम चटपटा सा टेस्ट आ जाए नाश्ते में, इसलिए एक चम्मच की जितना चाट मसाला ऐड कर लेंगे। इस नाश्ते को मैं बहुत ही ज़्यादा सिंपल और एकदम टेस्टी बनाने वाली हूँ, इसलिए कुछ ज़्यादा ऐड नहीं करूँगी, बहुत कम चीज़ों से ही इस नाश्ता को बना करके तैयार करूँगी। दस से बारह करी पत्ता लेंगे जिसको कि काट करके डालेंगे। करी पत्ता डालने से इसमें बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। आप चाहें तो इसमें धनिया पत्ती भी काट करके डाल सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को एक ही डायरेक्शन में घुमाते हुए तीन से चार मिनट इसको फेंटेंगे, जिससे क्या होगा कि हमारा नाश्ता जो है एकदम फूला फूला बन करके तैयार होगा, बिना सोडा या बिना दही के। अब जब नाश्ता बनाएंगे तो किसी को पता ही नहीं चलेगा कि इसे आपने बिना दही सोडा के बना करके तैयार किया है। एकदम फूला फूला ये बन करके तैयार होगा। देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको तीन चार मिनट एक ही डायरेक्शन में घुमाते हुए फेंट लिया है और ये बैटर एकदम परफेक्ट बन करके तैयार हो चुका है। तो चलिए अब इससे नाश्ता बना लेते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने एक कढ़ाई में पहले ही तेल को गर्म होने के लिए डाल लिया था। तेल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा सा बैटर डाल करके देख लेंगे कि तेल गर्म हुआ या नहीं। तो आप देख सकते हैं बैटर डालते ही फूल करके ऊपर आने लगा है। इसका मतलब तेल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब हम क्या करेंगे कि आधा चमचा बैटर को इस तरह से लेते जाएंगे और कढ़ाई में डालते जाएंगे।
पहले मैं एक नाश्ता बना करके देख लूँगी। जब ये एक नाश्ता अच्छी तरह से बन जाएगा फिर मैं एक बार में दो या तीन नाश्ता डालकर भी कढ़ाई में बना लूँगी। अब ऊपर से हल्का हल्का सा गरम तेल डालते जाऊँगी ताकि ऊपर की लेयर भी अच्छे से सेट हो जाए और एकदम फूला फूला सा नाश्ता बन करके तैयार हो। तो आप देख सकते हैं ऊपर की लेयर अच्छी तरह से सेट हो चुकी है। नाश्ते को थोड़ा सा हिला करके देख लेंगे, पैन को अच्छे से ये छोड़ रही है, तब इसको हम पलट लेंगे और दोनों ओर से इसको उलट पलट करके हल्का सा कलर चेंज होने तक, क्रिस्पी होने तक इसको सेक लेंगे। आप देख सकते हैं नाश्ता कितना फूला फूला सा एकदम से बन करके तैयार हुआ है। खाने में बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगने वाला है। इसे सेकते समय गैस का फ्लेम लो टू मीडियम ही रखिएगा। इस नाश्ते को हाई फ्लेम पर नहीं सेकिएगा, नहीं तो ये ऊपर से जल जाएगी और अंदर कच्ची ही रह जाएगी। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये नाश्ता हमारा सेक करके तैयार हो चुका है। इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में और बाकी बचे हुए नाश्ते को भी सेक लेते हैं। तो यहाँ पर पहले मैंने एक नाश्ते को सेका था, अब मैं आपको एक बार में तीन नाश्ते को सेक करके बताती हूँ। तो देख लीजिए, मैंने यहाँ पर कढ़ाई में तीन नाश्ते को डाल लिया है। अब इस नाश्ते को भी सेकते समय ऊपर से हम इस तरह से उछाल उछाल कर चम्मच से ऑयल को डालते जाएंगे ताकि इसका भी लेयर ऊपर से सेट हो जाए। जब ऊपर की लेयर अच्छे से सेट हो जाएगी तब इसे भी पलट लेंगे और पलट करके इसको दोनों ओर से उलटते पलटते हुए हल्का सा गोल्डन क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख लीजिए हमने इस नाश्ते को भी उलटते पलटते हुए गोल्डन और क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लिया है। नाश्ता देखने में कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। ये ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और ये बहुत ही कम सामग्री में घर के सामानों से ही बन जाने वाली बहुत ही आसान नाश्ता की रेसिपी है। फ्रेंड्स, आप भी इसको अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ट्राई करने के बाद आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। फिर मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।